हेलो फ्रेंड्स मैं स्वाती जेटली आज अपनी नई रेस्पी के साथ आई हूँ आज मैं इमली की कड़ी बना रही हूँ वो भी उर्थ डाल डाल कर चलिए हम बनाना शुरू करें सौ ग्राम हमने इमली ली थी इसे हमने आदा गंटा विगा कर छोड़ दिया उसके बाद च्छाना है इमली की कड़ी में हम और्थ की डाल डालते हैं इसको हमने पीस लिया उसके पाद थोड़ी डाल हमने बचा ली है चार चम्मच के बराबर हमने दाल बचानी है इसमें पानी और डालेंगे थोड़ा सा गुड़ लेना है जितना आप मीठा पसंद करती हो उतना गुड़ ले आदी हमने उर्थ की डाल बचा रखी थी उसके हमने बड़े तयार किये गैस पर हमने कराही रखी उसमें दो चम्मच के बराबर हमने तेल डाला है हिंग डालेंगे दो पिंच जो इमली का पानी बना कर हमने रखा है इसमें और की डाल का पेस्ट हम मिला लेंगे जो हमने आधा बचाया हुआ था थोड़ा सा इसमें और पानी भी डलेगा और सारा पेस्ट हम इसमें डाल देंगे पोरसा उबाल आए उसके बाद हम लाल मिर्च डालेंगे अपने स्वात के अनुसार आप इसमें लाल मिर्च डालें पानी और थोड़ा सा डलेगा मान कर चलिए देर ग्लास पानी इसमें डलेगा अब इसके बाद हमने इसमें गुड़ डाल दिया नमक स्वात के अनुसार अगर आप हल्दी पसंद करती हैं तो इसमें हल्दी डाले अगर नहीं पसंद करती हैं तो ना डाले पड़े हमने पानी में भीगा दिये थे, सॉफ्ट होने के लिए, हलके गुन-गुने पानी में भीगे हुए 5 मिनट छोड़ने हैं, यह सॉफ्ट हो चुके हैं, अब हाथों में इस तरह दवा कर हम इसका पानी निकाल देंगे, और फिर बड़े इसमें डाल देंगे, सारे 6 मिनट खौलने दे, करी बनकर तयार, उसके बाद हमने इसे सर्फ कर लिया, हमारे उर्थ दाल की करी बनकर तयार है, यह बहुत ही स्वादिष्ट करी बनती है, अगर आप एक बार बना लेंगी, तो आपका मन अकसर करेगा इस करी को बनाने का, अगर आपको मेरी ये सब्सक्राइब करना ना भूले